कि हालो फ्रेंज्ट मैं हूं आजम और हम लोग डिसक्स करने वाले हैं कंजीग्रेटिव नंबर्स के ऊपर तो आ Technology सिर्थ सब्रक व्लाइब स्य यूद्ध जानते हैं कि अश्यूंबश क्या हता है तो मैं आपको ढूंदérica डूंद ऐसे नंबर वालो कर रहे हो तो consecutive numbers कहलाते हैं जैसे 12 अगर हम दो numbers की बात करें तो यह दोनों numbers consecutive numbers हैं अगर हम 3 numbers लेते हैं consecutive में तो यहां पर हम लेख सकते हैं 2 3 & 4 एक order होना चाहिए numbers का और इस 2 के बाद 3 आता है 3 के बाद 4 कि अगर इसमें और consecutive numbers बढ़ाना चाहिए तो 5 तो एक order में यह number आगे बढ़ रहे हैं 6 तो यह सब consecutive numbers है जिसे कि हम 15 चुरू करें 15 16 17 18 तो यह सारे के सारे numbers consecutive numbers है और सिर्फ हम दो numbers की बात करें तो 16 & 17 consecutive numbers 15 & 16 consecutive numbers है 17 18 consecutive numbers है two numbers में युद यह सकते हैं थे यह सकते हैं 3 consecutive numbers भी और सकते हैं तो definition देख लेते हैं इसकी किस तरीके से होगी जो चलिए है कि यह consecutive इस तरीके से लेख सकते हैं कि consecutive numbers आर नंबर्स देट फोलो फोलो एच अधर इन आर्डर एक आर्डर में वह नंबर्स एक दूसरे को फालो कर रहे हूं तो consecutive numbers कहलाते हैं तो यह तो consecutive numbers हो गए अब कोश्चन है आपका रायट थी consecutive multiples of 2 तो 2 के ऐसे multiples जो consecutive वह देखिए 2 के multiples अगर हम start करें तो 2 के multiples 2 4 6 8 10 12 14 यह सारे नंबर्स जो मैंने लिखने हैं वह 2 के multiples हैं consecutive का मतलब वह फालो कर रहा हूं एक दूसरे को अगर उसने पूछा आए कोश्चन है आपका 3 consecutive multiples अगर आपने 3 multiples लेख दिए तो अगर हम क्या 3 multiples लेखिए तो 3 multiples तो कुछ भी हो सकते हैं तो 3 multiples है आप कुछ भी लेख सकते हैं 10 लेख सकते हैं 2 लेख सकते हैं 4 लेख सकते हैं तो यहां पर देखिए यह फालो नहीं कर लाएं अब दूसरे को 10 के बाद 2 लिख आया आपने 2 के बाद 4 आपक फालो नहीं हो रहा है एक series नहीं वन्हें एक तो अगर हम consecutive जब लिखेंगे तो हम इस तरीक से लिखें टू फोर सिक्स यह तीन consecutive multiples हो गए कि टू पहला multiple है दूसरा multiple four है तीसरा multiple six है ठीक है एक सीरीज में हम जब हम लिखते हैं तो वो consecutive multiples कहलाते हैं इसी तरीके से जब नंबर लिखते हैं तो जो हम सीरीज में नंबर लिखते हैं तो जो है वो consecutive कहलाते हैं इसे negative consecutive लिखना हो आपको negative consecutive निगेटिव consecutive में क्या होगा इसकी minus one minus two minus three तो यह नंबर निगेटिव consecutive में इसको इस तरह से भी लेख सकते हैं minus three minus two minus one इस तरह से भी negative consecutive numbers हम लेख सकते हैं तो definitions और जो मैंने समझा है वो आपकी समझ में आ गया होगा